हेलो फ्रेंड्स दिस विएक और पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बहुत सारी चीजे पीएच्पी का रहे में बताया था हम लोगों ने लॉग इन, साइन अप उसके बाद किस तरह से फाइल अपलोड करते हैं सब चीज़ देखा है राइट आज इस वीडियो में म बताने वाला हूँ कि किस तरह से पासवर्ड को सेक्योड वे में डाटाबेस में स्टोर करना है जिसे कि अगर मैं आपको अभी डेमो दिखा हूँ तो आप देख सकते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो हम लोगों ने यूजरनेम का जो पासवर्ड स्टोर किया है वो प्लेम टेक्स में स्टोर किया गया है तो आप खुद बोलो कि क्या यह सेफ तरीका है आप सोच रहोगे यह कौन सी बड़ी बात है कौन में डाटाबेस को देखने आ रहा तो अगर आपका डाटाबेस अगर चोरी कर लिया गया या फिर हैक कर लिया गया तो आप देख सकते हो कि कितना लॉस होगा आपके वेबसाइट को क्यूंकि अगर आप लोग प्लेन टेक्स में पासवर्ड रखोगे तो वो पासवर्ड को भी देख सकता है किसी भी यूजर यह सिंपल एक मेथ़ड है पीचपी में जो आपका यूज करना है और आपका जो पासवर्ड है आप छोटा सा उसे पासवर्ड दोगे और वो बड़ा सा हो जाएगा तो चले मैं इस वीडियो में आपको वही दिखाता हूँ कि किस तरह से पासवर्ड को हैश करना है और उस उसने पासवर्ड अपना डाला है पासवर्ड तो सपोज यह वही वैल्यू है औके अब आपका क्या काम हाँ आपको इस Presents जाके डा डाव इसमें स्टोर नहीं करना है और आपको इसको इंक्रिप्ट करना है ताकि कोई भी अगर इसके पासवր को देखे भी तो समझ में ना पाई कि आखिर वो password क्या है तो उसके लिए एक function है और वो बहुत simple function है वो है आपका password hash okay okay अब password hash जो function है वो दो parameter लेती है पहला किस password को उसे hash करना है तो महीं आपर pass variable pass कर देता और फिर जो दूसरा है वो है कौन सा algorithm algorithm तो जो सबसे अच्छा algorithm है वो है आपका password bcrypt याद रखना इसी आपको use करना है एक और method है default पर आपको default use नहीं करना है क्योंकि यह normal method है आप bcrypt use करो बहुत अच्छा है तो अब यह क्या करेगा यह आपको return करके देदेगा एक new password और इस password को आप लोग database में store कर सकते हो तो यह since value को return कर रहा है तो हमें save करना परेगा तो मैं इसे same name में save कर लेता हूँ pass में और मैं इसे echo करता हूँ okay तो आप देखेगा इसका जादू तो चले मैं इसे refresh करता हूँ index.php page को आप आप देख सकते हो कि मैंने password क्या डाला था पर इसने return करके क्या दिया हमें हमें return करके दिया है इतने number of characters तो आप आप समझ रहे होंगे कि यह कितना useful चीज है और अगर आपको इसके length को जानना है तो मैं आपको दिखाता हूँ echo strlen of dollar pass और मैं इसे refresh करता हूँ तो आप देख सकते हो यह 60 character of इसकी 60 character है तो यह कितना important है आप समझ पारे होगे राइट अब आप पूछोगे अचा यह बात तो सही है कि चलो मैंने password database में save कर लिया अब आप क्या करोगे आपके पास password आ गया तो आप SQL command लिखोगे क्या लिखोगे आप लिखोगे insert into database इस तरह से कुछ भी लिखोगे पर जब user input करेगा मतब अभी था sign up का fish मतब sign up किया है तो आपके उसको password को encrypt करके database में रखना है लेकिन जब user login करेगा तो आप कैसे check करोगे क्योंकि वो password तो अपना password रहा लेगा तो और ये कैसे match होगा तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है आपको जो function है वो है आपको condition लगाना पड़ेगा आपको जो भी password उसने वो किया है password function है पासवर्ड अंडर्शकोर verify ओके और password इंडर्शकोर verify में आपको जो भी password आपको चेक करना है वो पास करना है तो मैं password चेक कर देता हूं dollar मतलब मैं इसमें password value pass कर देता हूँ क्यों? क्योंकि user ने यही input किया होगा अब इसको किस के साथ चेक करना है? इसको चेक करना है इस वाले variable के साथ $pass और अगर यह सही हो जाए तो मैं echo कर देता हूँ Your password is correct और चले मैं इसे refresh करता हूँ तो आप देख सकते हूँ Your password is correct उससे पहले मैं क्या करता हूँ? यहाँ पर एक break tag लगा देता हूँ और मैं यहाँ पर refresh करता हूँ तो आप देख सकते हूँ Your password is correct तो actually यह work क्या रहा है? देखें मैं आपको बताता हूँ यह दो phase है पहला यह जो user sign up करेगा तो वह आपको कुछ password देगा जो कि वह अपना password sign up करते वक्त बनाया होगा आपको उस password को hash करना है तो उसके लिए password underscore hash करके function है उसमें आपको सबसे पहला चीज़ जो pass करना है वह है कि किस password को hash करना है उस password को database में जाके रख देना है अब जो दूसरा phase है वह है कि जब user login करना चाहेगा तो वह अपना username और password डालेगा लेकिन जो वह password डालेगा वह password तो आपने database में भरके तो नहीं रखा है आपने तो database के value को change कर दिया है आपने hash करके रखा है तो वह verify कैसे करेगा तो उसके लिए आपको check करना पड़ेगा एक function है password underscore verify method से उसमें आपको जिस भी password को आपको check करना है वह आपको pass करना पड़ेगा और फिर जिस variable के साथ आप check करना चाहते है वह आपको pass करना पड़ेगा और यह variable basically आपको database से आएगा क्यूंकि database में उसका password stored है और फिर जब वह सही हो जाएगा तो आपको यहाँ पर login करवा देना या फिर कुछ भी करवा देना है तो अब आप सोच रहे होगे कि क्या यह सच में work कर रहा है तो कोई नहीं मैं password को pass लिग देता हूं और उसके बाद मैं इसे match करने की कोशिश करता हूं तो देखें कुछ नहीं आया क्यूंकि आपने password को hash किया है और फिर आप चेक कर रहे हो pass के साथ तो pass को अगर hash करोगे तो वह password जैसा थोड़े ना बनेगा अगली जो वीडियो में बताऊंगा जब मैं projects वगया करूंगा तो हम लोग यही method यूज करने वाले है तो वहां पर आपको और revision हो जाएगी बाकि अगर वीडियो में कुछ समझ में नहीं आया तो comment करके बताईए और वीडियो को अराम से देखिए कोई घरफरी नहीं है